अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे channel को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है एक सुरमई सी शाम। गुड मॉर्निंग डॉक्टर, सबने एक साथ मुड़ के देखा। डॉक्टर हमाद अपनी तमाम तर वजाहत के साथ ओवरऑल हाथ में लिए स्टेथोस्कोप गिले में लटकाए मुस्करा रहे थे। निशा को इसे देख के हमेशा यही लगता कि ग्लासेस शायद हमाद की आंखों के लिए बने हैं, जिसमें वो बहुत डैशिंग लगता है। गुड मॉर्निंग डॉक्टर हमाद, सब ने जवाब दिया सिवाय डॉक्टर हया के, जिसने नफरत से मुंह फेर लिया था। डॉक्टर हमाद ने नजर भर के इसे देखा। वो पांच साल पहले की तरह आज भी इसे अजीज थी, मगर ना जाने क्यों वो सब हुआ जिसने हया के दिल को नफरत से भर दिया था। डॉक्टर हमाद का खूबसूरत चेहरा भी जब भी देखती इसका दिल करता के नोच डाले, तेजाब डाल दे। इसके दिल में हमाद की मोहब्बत की जगह ने अब नफरत ने ले ली थी। आखिर डॉक्टर हमाद ने इसके एतबार को ठेस पहुंचाया था, इसकी इज्जत नफस को रूनत डाला था। काश मैं तुम्हारा एतबार जीत पाऊं हया, काश मैं तुम्हें बता सिक्कों के इस दिन के बाद से मैं खब्बी चीन से नहीं सो पाया। हमाद का ताल्लुक एक पॉलिटिकल फैमिली से था, अमीर माँ बाप का इकलौता सदी हेड धर्म बेटा। मेडिकल कॉलेज में वो बस टाइम पास के लिए आता था, उसकी नज़र हमेशा हया पे होती। वो क्या करती है, कैसे करती है। मिलायक्का की माँ सौतेली थी और माँ के साथ बाप भी सौतेला हो गया था। सुबह कॉलेज और कॉलेज के बाद जब उसकी जरूरत थी, वरना बाप ने इसका खर्चा उठाने से साफ लफ्जों में मना कर दिया था। ऐसे में हमाद का रोज इससे बात बेबात सामने आके खड़े हो जाना, इससे बातें करना, इसे देखना हया के लिए काफी मुश्किल हो रही थी। मगर आहिस्ता आहिस्ता मिलायक्का के दिल में भी इसके लिए नर्म गोशा पैदा होने लगा, इसे भी हमाद से मोहब्बत होने लगी। इसकी खिजा जैसी जिंदगी में हमाद बिहार बन के आया था। तुम मेरी जिंदगी में बिहार बन के एहो हमाद, हया ने मुस्कुराते हुए कहा। वो दोनों दरख्त के नीचे बैठे हुए थे जब हया ने इसका हाथ अपने हाथ में लेके कहा। हमाद मुस्करा दिया, वो कैसे? हया के चेहरे पे दुख के साए लहरी। उम्मी की मौत के बाद पापा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी औरत के साथ वो भी प्रेसे हो गए मेरे साथ। मैंने हमेशा दुख ही देखे हैं, गालियां ही सुनी है, नफरत, धुतकार। वो चुप हो गई। हमाद की नजरें इस पे थी। कुछ देर इसे देखने के बाद हमाद बोला, चुल्लू शॉपिंग पे चलते हैं। हया ने सर उठा के इसे देखा, मुझे जॉब पे जाना है हमाद, मुश्किल हो जाएगी, तुम ये जॉब छोड़ दो मिलायक का। मैं हूं ना, कुछ चाहिए हो तो मुझसे कह दिया करो। हया चौंक गई, नहीं नहीं हमाद, मैं कैसे ले सकती तुमसे कुछ, ये गलत है, इसमें गलत किया है, मैं तुम्हारा कुछ नहीं किया।
दिन गुजरते जा रहे थे, दोनों एक दूसरे के करीब आ रहे थे। हया हमाद की मोहब्बत में मुकम्मल डूब चुकी थी। इसे खुद से भी ज्यादा हमाद पे एतबार था। हमाद आज इसे घर लेके आया था। इसे अपने कमरे में ले आया, खूबसूरत सजा हुआ कमरा, कीमती सामान से मुज़य्यन। हया देखती रह गई। हमाद बहुत खूबसूरत कमरा है तुम्हारा, हमारा कमरा। हमाद की सरगोशी पे वो झींप गई। हमाद इसका हाथ पकड़ के इसे अंदर ले आया और दरवाजे बंद कर दिया। इसे बेड पे बिठा के वो ड्रिंक्स ले आया। हया खामोशी से गिलास हाथ में लिए बैठी थी। हमाद इसके करीब ही बैठ गया। बहके अंदाज में इसने हया के गाल चूमे। हया ने चौंक के इसे देखा तो हमाद ने इसे करीब किया अपने। हया ने थोड़ी मुजाहमत की मगर हमाद की कुर्बत में वो बहक गई। एक खूबसूरत और अनोखा एहसास इसे सरशार कर रहा था। खुद से बेगाना वो कब से इन लम्हों के हिसार में थी। बेड पे लेटी वो मुस्कुरी जा रही थी। इसे अब किसी बात की फिक्र ना थी, ना पापा के बेएतनाई की, ना अपनी सौतेली माँ के तानों की। हमाद के रूप में इसे ऐसे लगता जैसे कोई शहजादा मिल गया हो इसे, जो इसे उनसे बचा के ले जाएगा। मगर ख्वाब तो ख्वाब ही होते हैं, वो तो टूट ही जाते हैं, जैसे हमाद ने इसे तोड़ दिया एक पिल में ही। जब हमाद इसके इज्जत की धज्जियां उड़ा रहा था अपने दोस्तों के बीच, जब बार बार वो उन्हें नशे की हालत में हया के हसन, इसके बदन के कसीदे सुना रहा था, हया से सुनाना गया। इसने दरवाजा खोल दिया फ्लैट का, जिधर वो काफी मर्तबा आ चुकी थी हमाद के साथ। दरवाजा खुलते ही सब ने इसे सर तपा देखना शुरू कर दिया। हमाद ने गुड़बड़ा के पीछे देखा तो हया को देख वो उठ खड़ा हुआ। हया वो कुछ ना बोली, बस आंसू भरी आंखों से देखे गई। एतबार कैसे छन से टूटा था इसका। इन आंखों में दर्द के सवा कुछ न था, न कोई शिकायत न कोई गल्ला। वो बना कुछ कहे मुंह मोड़ के निकल गई। हमाद भी इसके पीछे भागा था। हया वो इसका हाथ पकड़ के इसे रोकना चाह रहा था। ना जाने किधर से फोटोग्राफर्स आ गए और धुराधर उनकी तस्वीरें बनने लगी। हया बहुत मुश्किलों से खुद को वहां से छड़ा के भाग निकली। हर अखबार की सुर्खी में उनकी तस्वीरें, उनकी खबरें। सौतेली मां ने बाप के साथ मिलके इसे मार मार के लहू लहान कर दिया था। वो रात के अंधेरे में घर से भाग गई थी। इधर कुछ नहीं था इसका, कुछ भी नहीं। जिससे मोहब्बत की, जिस पे एतबार किया, इसी ने सबके सामने सबके बीच इसकी इज्जत की धज्जियां उड़ा दी। टूट गई थी वो वो शहर ही छोड़ गई वो। मगर हमाद हमदानी वो सर तापा बदल गई। कहां कहां नहीं ढूंढा इसने हया को, मगर कहीं नहीं मिली वो। ना कॉलेज, ना जॉब पे, कहीं भी नहीं। वो दो आंसू भरी आंखें इसका चीन लूट चुकी थी हमेशा के लिए। और छह महीने पहले जब इसने यह हॉस्पिटल ज्वाइन किया तो उसके वहम और गुमान में भी नहीं था कि हया उधर होगी। वो बहुत बदल गई। इसमें बहुत एतमाद आ गया था। वो इसके करीब जाता तो हया कतरा के गुजर जाती। वो बात करता तो हया नफरत से मुंह फेर लेती।
जब इसने पहली बार हमाद को देखा था तो शनासाई जागीर थी उसकी आंखों में, मगर अब उन सर्द आंखों में सवाए नफरत के कुछ ना था। वो कुछ लिखने में मसरूफ थी जब हमाद उसके पास आ बैठा। हया वो उछल ही पड़ी। इन छह महीनों में ये पहली मर्तबा था जब हमाद उसके इतने करीब बैठ के इसे बिला रहा था। हया ने नागवारी से इसे देखा, वो उठ के जाने लगी जब हमाद उसके सामने खड़ा हो गया। हया मत करो ऐसे प्लीज, हम बैठ के बात करते हैं। हया ने एक सर्द निगाह इस पे डाली और उसके करीब से हो के गुजर गई। हमाद खड़ा इसे जाता देखता रहा। वो काफी अरसे से हॉस्टल में रहती थी। कमरे में आके बेड पे ढह गई। इसे रोना आ रहा था, क्यों आ गए फिर से मेरी जिंदगी में, मेरी जिंदगी बर्बाद करके फिर से क्यों आ गए हो, नफरत है मुझे तुमसे। वो चीख ही पड़ी खुद पे ही। वो बदल गया था ये वो भी जानती थी, मगर उसका दिल इतना भरा हुआ था गमों से कि इसके लिए कोई जगह नहीं थी। आज डॉक्टर हमाद ने सब कोलेग्स को इनवाइट किया था डिनर पे। सब गए मगर हया ने ना जाना था ना वो गई। नीलाब जो उसकी इकलौती दोस्त थी ने इसे काफी मनाया मगर उसकी ना हाँ में ना बदल पाई। सब थे मगर वो दुश्मन जा जिसके लिए ये डिनर अरेंज किया वो ही नहीं थी। उसके खूबसूरत चेहरे पे दर्द फैल गया। बाजाहिर वो सबसे हंस के बात कर रहा था मगर डॉक्टर नीलाब को इसकी हंसी बहुत खोखली लगी। डिनर हो गया, सब चले भी गए। हमाद ने नीलाब को ड्रॉप करने के लिए गाड़ी निकाली। गाड़ी में इसे मौका मिल ही गया हमाद से बात करने का। मोहब्बत करते हो हया से? हमाद एक्सीडेंट करते करते बचा। वो गाड़ी साइड पे करके इसे हैरत से देखने लगा। ऐसे मत देखो नीलाब मुस्कुराई तो हमाद ने सर झटक के एतराफ किया। हाँ और वो वो भी करती थी। हमाद ने गाड़ी फिर से हॉस्टल के रास्ते पे डाल दी। करती थी तो अब इतनी नफरत क्यों? नीलाब के पूछने पर हमाद धीमे से मुस्कुराया। नीलाब पूछने लगी, ऐसा किया हुआ था? इसके दिल में मोहब्बत का बीज भी मैंने बोया था और नफरत का बीज भी। शायद तब मेरी मोहब्बत में खोट था, पर इसे खोया तब एहसास हुआ कि मैंने क्या खोया है। तब वो कहीं नहीं थी। मैंने पागलों की तरह इसे ढूंढा मगर छह साल बाद वो मुझे मिली इसी हॉस्पिटल में। पर वो सरापा नफरत बन चुकी थी उन छह महीनों में। मैं इसकी नफरत बदलने की कोशिश कर रहा हूं मगर हाथ कुछ नहीं आ रहा। दर्द इसके चेहरे पे आया था। किया हुआ था ऐसा डॉक्टर हमाद? हमाद ने एक नजर इसे देखा। एतबार घाट, ट्रस्ट टूटा था इसका। इसकी मोहब्बत को रुसवा कर दिया था मैंने। नीलाब चुपचाप इसे देखती रही। हमाद ने अपनी आंखें साफ की, इसे सब धुंधला नजर आ रहा था। सुबह की पहली किरण के साथ इसकी आंख खिल गई। वैसे भी सारी रात वो सो नहीं पाई थी। दरवाजे पे दस्तक हुई। इसने उठ के दरवाजा खोला तो सामने फूलों का बोके रखा हुआ था। इसने हैरत से बोके उठाया और जब नाम देखा तो उसके पूरे बदन में अंगारे भर गए।
डॉक्टर हमाद और डॉक्टर अली बैठे बातें कर रहे थे जब धड़ से दरवाज़ा खुला और मोहतरमा हया अंदर आई और खींच के बोके इसके मुंह पे मारा। हमाद और अली हैरत से खड़े हो गए। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मुझे ये बेहुदा बोके भेजने की? How dare you? तुम क्या समझते हो मैं सब भूल जाऊंगी? नहीं डॉक्टर हमाद, नफरत है मुझे तुमसे, शदीद नफरत। तुम्हारे इस चेहरे को मैं इतना नोच लूं कि खून बहने लगे तब भी मेरे दिल की आग नहीं बुझेगी। वो पागलों की तरह चीख रही थी। हमाद इसका पागलपन देख रहा था। I hate you. वो चली गई मगर हमाद वो कुर्सी पे ढह गया। इसकी आंखें साकित थी और एक ही बाजगश्त, I hate you. Hamad Ali ने इसे छुआ। हमाद इसे अजनबी नजरों से देखे गया, मैंने ऐसा क्यों किया? इसने जोर से अपना सर टेबल की नोक से टकराया। अली ने आगे बढ़ के इसे रोका, मगर यार मैं इसकी नफरत नहीं सह सकता। अली इसकी पेशानी देखने लगा जहां टेबल से टकराने से हल्का जख्म सा बन गया था। हमाद सर पे चोट कैसे आई? किसी की आवाज पे हया ने मोबाइल से नजर हटा के चौंक के इसे देखा। सीने में दिल उभर के डूबा था, आंखें सूजी हुई। दोनों की नजरें पिल भर को मिली। हया ने जल्दी से नजरें फेर लें। हमाद ने एक सर्द आह भरी स्टर से गिरा था, आराम से चला करो यार, कहीं और तो चोट नहीं आई? नहीं thanks, वो धीरे से बोल के हया के झुके सर को देखने लगा। हया टीवी देख रही थी जब नीलाब उसके पास बैठ गई। हया कुछ कहना था? हाँ कहो। हया टीवी पे नजरें जमाए बोली तो नीलाब ने गला साफ किया। हया, हमाद तुम्हें बहुत चाहता है। हया ने चौंक के इसे देखा। हमाद बहुत गिल्टी फील कर रहा है। वो जस्ट गिल्टी, इतना सब करने के बाद जस्ट गिल्टी। नीलाब में कुछ भी नहीं रही, कुछ भी नहीं। मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट को रोंडा गया, मुझे जलील किया इसने। मैं बेघर हो गई, वो आज टूट गई थी, मोहब्बत के नाम पे बेअबरू किया मुझे। मैं ही बुरी हूं जो इस पे एतबार किया मैंने। अपना सब खो दिया, सब कुछ। मैं रोज हर नमाज में मुआफी मांगती हूं खुदा से। मुझे इबादत करते भी शर्मिंदगी महसूस होती है कि मैं कैसे अल्लाह के सामने जाऊं। क्या मैं इस काबिल भी हूं? मुझे नहीं पता मेरा खुदा मुझे बख्श भी चुका है कि नहीं, मगर मगर मुझे अपने खुदा को पुकारते भी शर्म आती है। मुझ जैसी लड़की को कोई हक नहीं अपने खुदा से कुछ मांगने, लेकिन क्या मुझे मेरा खुदा बख्श चुका है? वो सिसक रही थी, वो फिर क्यों आ गया है मेरी जिंदगी बर्बाद करने? वो रो रही थी, मोहब्बत खब्बी नहीं मरती, मुझे आज भी इससे मोहब्बत बेहद, मगर मैं नफरत करती हूं इससे, शदीद नफरत। नीलाब ने कुछ नहीं कहा, बस इसे बाहों में लिए थपकुत्ती रही। काफी का मग लिए बैठी वो खिड़की से बाहर गिरती फुआर देख रही थी। आजकल काफी सर्दी हो गई थी और फिर एबटाबाद में तो सर्दी कुछ ज्यादा जल्दी शुरू हो जाती है। हमाद गुजर रहा था जब नजर हया पे पड़ी, वो रुक के इसे देखने लगा। इसने मुड़ के देखा तो हमाद दुनिया जहां से बेखबर इसे देख रहा था।
हया के देखने पे वो मुस्करा पड़ा। मॉर्निंग हया मुंह मोड़ के बैठ गई तो हमाद भी इसके पास आके बैठ गया। हया अचानक से खड़ी हो गई तो हमाद भी खड़ा हो गया। बैठो ना प्लीज, वो गुस्से से मुंह मोड़ के जाने लगी जब हमाद ने इसका हाथ पकड़ लिया। ऐसे मत करो प्लीज, वो इसे देखने से कतरा रही थी। वो अपना हाथ छुड़ाने लगी। हमाद ने इसे कंधे से पकड़ के झंझोड़ डाला। हया क्यों कर रही हो मेरे साथ ऐसा? मैं गलत था, मैंने गलत किया, मगर अब तो मैं चेंज हो चुका हूं। तुमने मुझे बदल दिया है। मोहब्बत करता हूं मैं तुमसे, पिछले छह सालों से मोहब्बत करता आ रहा हूं मैं तुमसे। सिर्फ तुम्हारे लिए डॉक्टर बना ताकि इसी तरह तुमसे किसी हॉस्पिटल में सामना हो जाए। वो इसके कदमों में बैठ गया। मैं बहुत जलील था, जलालत और कमिंगी की इंतहा कर दी थी मैंने, मगर मुआफ कर दो मुझे प्लीज। हया हया घबरा के पीछे हटी थी। लंबा चौड़ा डॉक्टर हमाद उसके कदमों में बैठ गया था। वो भागती हुई वहां से निकल आई और हमाद उसकी राह को तकता रह गया। बस कमरे में आके वो अपनी सांस बहाल करने लगी। इसके वहम व गुमान में भी नहीं था कि हमाद यूं उसके कदमों में बैठ के इससे मुआफी मांगेगा। इसकी टांगें अभी तक लरज रही थी और दिल अलग से परेशान हाँ और ना के बीच फंस चुका था। हमाद को मुआफ करे आ नहीं, इस पे एतबार करे आ नहीं, दिमाग नहीं बोल रहा था और दिल दिल हाँ और ना की कैफियत में फंसा हुआ था। इसी कश्मकश में वो सुबह से शाम तक उलझी रही। आज की सुबह बहुत खुशगवार थी। मुसलसल बारिशों ने एक निखार बख्शा था हर चीज को। इसका आज ऑफ था सो वो देर तक सोती रही और फिर उठकर वो वाक पे निकल गई। ताज़ा और ठंडी हवा को तनफ्फुस करते वो काफी दूर निकल आई थी जब एक गाड़ी उसके पास रुकी। नीलाब हमाद और अली थे। अरे है, आओ हमारे साथ, हम इधर पहाड़ियों पे जा रहे हैं। वो खामोशी से बैठ गई। बैक व्यू मिरर से दोनों की नजरें एक पिल को मिली, फिर चरा लें। नीलाब इसे बताने लगी, आज हम जल्दी ऑफ हो गए, सोचा घूम फिरे अच्छा है, तुम रास्ते में हमें मिल गई वरना तुम्हारा रोम लाकित था। सरसब्ज पहाड़ियों पे एक अजीब तमानियत थी। हया ने शाल और भी अपने गिर्द लपेट लिया। हमाद की नजर इस पे पड़ी, वो नीलाब की किसी बात पे मुस्करा रही थी। अली ने इसके कंधे पर हाथ रख दिया। लगता है गुस्सा ठंडा हो गया है हमारी भाभी का। हमाद के चेहरे पे एक साया सा गुजरा। अली ने इसके गाल ते पते पाए, सब ठीक हो जाएगा, और उन दोनों की तरफ आ गया। चलो गर्ल्स ऊपर चलते हैं। ये कहकर अली नीलाब का हाथ पकड़ के आगे चलने लगा। हया भी उनके पीछे चल पड़ी और हमाद हया के कदमों को देखता इसके पीछे आ रहा था। अचानक हया का पीर फिसला, वो गिरने वाली थी जब हमाद ने इसे थाम लिया। अपनायत भरा वो लम्स।
जानी पहचानी सी खुशबू। हया संभल के वही बहका देने वाली सरगोशी। हया इसे देखने से कतरा रही थी मगर हमाद की कुर्बत इसे हवास बाख्ता कर रही थी। वो संभलती दूर हुई इससे मगर जल्दी जल्दी में दोबारा पाँव फिसला। अगर हमाद ना पकड़ता तो काफी नीचे तक वो जा चुकी होती गिरते गिरते। उफ़ हया ने इसकी कोट को पकड़ लिया मजबूती से और दूसरे हाथ से इसके बाजू को गिरफ्त में ले लिया। हमाद इस अदा पे बेसाख्ता मुस्करा पड़ा। हया नहीं जाना चाह रही, तुम ऊपर तो हम नीचे जाके वेट कर लेते हैं। उनका हया डरते डरते अपना पाँव वापस जाने के लिए मोड़ के बोली, हाँ नीचे चलते हैं। वो इसका बाजू पकड़े नीचे की तरफ जा रही थी। अब नीचे पहुंच के इसने हमाद का बाजू छोड़ दिया। वैसे भी हमाद के वजूद से आती ब्रांड परफ्यूम की महक इसे मदहोश कर रही थी। हॉस्टल पहुंच के वो और नीलाब अपने कमरे की तरफ जाने लगे। जब नीलाब गुनगुनाने लगी, हया ने घोर के इसे देखा किया है, गाना गा रही हूं, अपने रूम में जाके गाओ कहकर वो अपने रूम में आ गई और बेड पे लेट गई। इसे आज का हर पिल याद आ रहा था। हमाद की कुर्बत, इसकी बौखलाहट। वो झींप गई सोच के ही। मगर हया का हसन, इसका करवट लेता वजूद। उफ़ छह साल पहले कही गई हमाद की बात इसके कानों में गूंजी जब इसने नशे की हालत में अपने दोस्तों से कहा था। वो अल्फाज वो दिन इसकी जिंदगी के तारीख सफ़ी थे। वो काफी देर से मरीजों को चेक कर रही थी जब हमाद इसके पास आया। मॉर्निंग। हया ने चौंक के इसे देखा। वो हमेशा की तरह अपने खूबसूरत चेहरे पे मुस्कुराहट लिए खड़ा था। वो खामोशी से मुँह मोड़ के काम करने लगी। कल पाँव में ज्यादा पेन तो नहीं हुआ? हमाद की बात पे हया ने एक नज़र इसे देखा और गुजर के आगे बढ़ गई। हमेशा की तरह आज भी वो हमाद के हर बात के जवाब में खामोश थी। वो खामोशी इसका जायजा लेता रहा। मरीज को चेक करके वो मुड़ी तो हमाद अब भी उधर खड़ा था और इसे देख रहा था। हया कतरा के बाहर निकल गई। कॉरिडोर में आगे जाके इसने मुड़ के पीछे देखा, कॉरिडोर खाली था। वो फिर से चलने लगी। दोपहर के बाद से बर्फ शुरू हो चुकी थी। आज रात इसकी डॉक्टर हमाद और डॉक्टर नायाब की ड्यूटी थी। रात के दस बज रहे थे जब हया राउंड लगाने गई हॉस्पिटल में। राउंड लगा के जब वो एक मरीज असगर अली के रूम में गई तो वो सो रहा था। हया जैसे ही मुड़ी इसने हया का हाथ पकड़ लिया। वो चौंक के इसे देखने लगी। असगर के चेहरे की मुस्कुराहट देख के इसे गुस्से ने घेर लिया। एनी प्रॉब्लम? नहीं, अब से कुछ देर बातें करनी है। इसके अंदाज पे हया अपना हाथ छुड़ाने लगी। हाथ छोड़ो मेरा, मगर वो खबासत से मुस्करा रहा था। हया ने जोर का थप्पड़ मारा इसे और हाथ छड़ा के जाने लगी। जब वो फुर्ती से उठ के हया के सामने खड़ा हुआ, तुमने मुझे थप्पड़ मारा। मुझे दरवाजे के पास से गुजरता हमाद आवाजें सुन के एक पिल को रुका। दरवाजा खोल के वो अंदर आ गया।
हया ने हमाद की तरफ देखा, आंसू भरी वही दो आंखें जो हमेशा हमाद को बेचैन रखती। हया हमाद ने धीरे से इसे आवाज दी, वो तेजी से सर झुका के बाहर निकल गई। हमाद ने असगर की तरफ देखा, मैं वो वो बेड पे आके लेट गया। हमाद इसे छोड़ के बाहर निकल गया और तेजी से चलता हुआ हया के कमरे में आया। वो रो रही थी। हया क्या हुआ है, रो क्यों रही हो? ये सुनते ही इसके रोने में और शिद्दत आ गई। हया हया इसे देखने लगी। हमाद मुझे कब तक लोग हवस की नजरों से देखेगी? तुमने भी देखा मोहब्बत के नाम पे हवस का निशाना बनाया और आज मुझे इज्जत की नजर से क्यों नहीं देखता कोई? तुमने भी कभी इज्जत नहीं दी ना। वो रोने लगी बिलक बिलक के। हमाद दुख से इसे देख रहा था। हया तुम्हें सब इज्जत देते हैं, मैं तुम्हारी इज्जत करता हूं, एहतराम करता हूं तुम्हारा, मोहब्बत करता हूं तुमसे। मैंने तब बहुत गुनाह किए, तुम्हें बहुत दुख दिए, मगर हर लम्हा पशेमान हुआ हूं, हर लम्हा मुआफी मांगता रहा हूं। बहुत ढूंढा तुम्हें हर जगह, मगर तुम नहीं मिली मुझे। इसका चेहरा हाथों में भर लिया हमाद ने। हया मोहब्बत करता हूं तुमसे बहुत ज्यादा, I love you so much. इसकी पेशानी पे हमाद ने अपनी मोहब्बत की मेहर सब्त कर दी। हया चौंक के इसे देखने लगी। मोहब्बत का जहान आबाद था उसकी आंखों में। इसे घबराहट होने लगी। वो नजरें चरा के उठ खड़ी हुई और अपनी टेबल पी चीजें उलट पलट करने लगी। हमाद खड़ा कुछ देर उसकी पुश्त देखता रहा, फिर बाहर निकल गया कमरे से। दरवाजे पे दस्तक हुई। हया के कम उन बोलने पे वो शख्स अंदर दाखिल हुआ। हया ने सर उठा के देखा तो असगर अली सामने खड़ा था। वो खड़ी हो गई, तुम यहाँ क्या करने आए हो? असगर ने सर झुका लिया, am sorry for last night, मैंने बहुत गंदी हरकत की, हो सके तो मुझे मुआफ कर दें अब प्लीज। हया उसके झुके सर को कुछ देर देखती रही। अपने रूम में जाओ, ये बोल के हया दोबारा से बैठ के अपने काम में मसरूफ हो गई। वो हमाद की तंबी पे हया से मुआफी मांगने आया था। हया ने दोबारा सर उठा के देखा, वो वहीं खड़ा था। हया ने इसे सवालिया नजरों से देखा। वो कहने लगा, मुआफ कर दें प्लीज, वरना डॉक्टर हमाद मेरी जिंदगी बर्बाद कर देगी। हमाद के नाम पे हया चौंक पड़ी। जाओ यहां से। वो सर झुका के निकल गया और हया का माइंड हमाद पे ही अटका हुआ था। डॉक्टर सब बैठे खुश गप्पियों में मसरूफ थे। हया उनके बीच थोड़ा साइड पे बैठी काफी का मग लिए उनकी बातें सुन रही थी। वैसे भी वो सुनती ज्यादा थी और बातें थोड़ा कम ही करती थी। बेधियानी में इसकी नजर डॉक्टर हमाद पे जाके रुकी, जो किसी बात पे हंस रहा था। वो पहले से ज्यादा खूबरू हो गया था। हमाद की नजर इस पे पड़ी जो महवियत से इसे ही देख रही थी। हमाद से नजर मिलते ही वो नजरें चरा के बाकी सबको देखने लगी। दिल बेहद जोर से धड़का था इसका। काफी कोशिश के बावजूद भी वो खुद को नहीं रोक पा रही थी। दोबारा से हमाद पे चुपके से नजर डाली। इसी लम्हे हमाद की नजर भी इस पे पड़ी तो हया घबरा के मोबाइल देखने लग गई अपना। हमाद इसकी इस अदा पे जेर लब मुस्करा पड़ा।
लाइब्रेरी में वो कब से कोई किताब लिए पढ़ रही थी, इस बात से बेखबर के कब से वो हमाद की नज़रों के हिसार में है। पढ़ते पढ़ते इसने नज़र उठाई तो अपने सामने हमाद को बैठा देख के हैरत से इसे देखा जो आज पहली बार लाइब्रेरी में नजर आ रहा था। इसकी हैरान नज़रों में हमाद ने आबरू उचकाए तो वो सर नफ़ी में हिला के दोबारा से किताब की तरफ मुतवज्जे हुई, मगर दिल के हाथों मजबूर हो के दोबारा से ऊपर नज़र उठाई। वो इसे ही देख रहा था। हया के देखने पे वो मुस्करा पड़ा। हया धड़कते दिल के साथ किताब की तरफ देखने लगी। वो बलश हो गई थी और हमाद जेर लब मुस्करा रहा था। हया किताब बंद करके वहां से उठी तो साथ हमाद भी उठ के इसके सामने आया। हया ने अर्द गिर्द देखा, फिर हमाद की तरफ देखा। वो इसे हाथ से सब ठीक है का इशारा करके साइड पे हो गया। हया गुजर के लाइब्रेरी से बाहर निकल आई और हॉस्पिटल के अहाते की तरफ जाने लगी। इसे अपने साथ चलते हमाद का एहसास भी नहीं हुआ। वो थोड़ा मुड़ के देखना चाहती थी कि हमाद भी आ रहा। जब मुड़ते ही हमाद से टकरा गई। मैं यहीं हूं, वो सरगोशी में बोला। हया बौखला के वापस मुड़ी और चलने लगी। हमाद भी साथ चल रहा था, सोच रहा था किसी दिन वाक पे चली। हया ने कोई जवाब नहीं दिया और आगे बढ़ गई। हमाद कुछ देर वहीं खड़ा इसकी पुश्त देखता रहा, फिर बुलंद आवाज में इसका नाम लिया, डॉक्टर हया। हया एकदम रुक के पीछे मुड़ के इसे देखने लगी। इस खूबसूरत शाम का हुसैन हिस्सा हो तुम। हया इसकी बुलंद आवाज पे इधर उधर देखने लगी। गुजरते हुए कुछ लोग उन्हें मुस्करा के देखने लगे। और मेरे वजूद का भी हुसैन हिस्सा हो तुम डॉक्टर हया। हया जल्दी में मुंह मोड़ गई। मुस्कुराते होंठों के साथ वो आगे बढ़ गई। हमाद के लिए इसके एहसासात बदल रहे थे। वो फिर से इसे चाहने लगी थी, फिर से इससे मोहब्बत होने लग गई थी। अपना माजी भूल के वो हमाद के संग नई मंजिलों की तरफ दोबारा से जाना चाहती थी। वो कॉरिडोर में मुस्कुराती हुई चल रही थी जब अचानक किसी जिन की तरह हमाद उसके सामने आया। वो डर के दो कदम पीछे हटी। हमाद मुस्कुराया, सॉरी, मैं ये कहने आया था कि अगर फ्री है अब तो चली वाक पे। हया सर इस बात में हिला के इसके साथ आगे बढ़ गई। हॉस्पिटल अहाते से निकल के वो दोनों पहाड़ियों की तरफ जा रहे थे। खामोश लम्हे सरक रहे थे। दोनों इसी सोच में थे कि बात किधर से और किया शुरू करें। हल्की हल्की बारिश में खुनकी का एहसास बढ़ रहा था। वो दोनों काफी दूर निकल आए थे। सर्दी तो नहीं लग रही? हमाद के पूछने पे वो हल्का मुस्कुराई और सर नफी में हिलाया। एबटाबाद से काफी यादें हैं मेरी, बहुत अच्छी जगह है। हमाद के कहने पे इसने इस बात में सर हिलाया। बोल तो लेती थी पहले, अब किसी डॉक्टर ने मना किया होना बोलने से। हमाद ने इतने तशवीश वाले अंदाज में कहा कि वो रुक के इसे देखने लगी। नहीं मतलब बोला करो, मुझे सुनना होता है। हया को इस के अंदाज पे हंसी आ गई। क्या बोलूं? हमाद ने इसके उजले चेहरे को देखा और उसकी आईलेट को पीछे किया। हया थोड़ा पीछे हो गई और नजर चरा के उधर उधर देखने लगी। हमाद की नजरों की तपश बारिश ने शिद्दत पकड़ ली तो वो दोनों दरख्त के नीचे आके खड़े हो गए। बारिश हया को भिगो रही थी, वो खुद को बचाने में हलकान हो रही थी। हमाद इसके सामने खड़ा हो गया ताकि वो बारिश से बच सके। अब नहीं भीगोगी, तुम भीग रहे हो हमाद। हया के लहजे में तशवीश थी हमाद के लिए। इट्स ओके, मैं नहीं भीग रहा हमाद हल्का सा मुस्करा के बोला। वो उधर उधर देखने लगा, नजरें भटक के हया पे पड़ी जिसके चेहरे पे बारिश की नन्ही नन्ही बूंदें थी। वो सर झटक के उधर उधर देखने लगा। नजरें भटक के हया के चेहरे पे फिसल गई। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, इसकी दूधिया रंगत और भी निखर गई थी। लाख कोशिश के बावजूद वो खुद को रोक नहीं पा रहा था। हया ने इसे देखा, दिल की धड़कन बेतरतीब होने लगी। छह साल पहले के हमाद और आज के हमाद में बहुत फर्क था। इस हमाद की आंखों में जुनून नजर आता और इस हमाद की आंखों में मोहब्बत की नरमाहट। हमाद ने धीरे से अपने होंठ इसके भीगे होंठों पे रख दिए। इसका लम्स। हया ने आंखें बंद कर ले, लम्हे सरकते गए। बारिश की शिद्दत में थोड़ी कमी हुई मगर इसका लम्स, इसके वजूद की खुशबू। हया अचानक से दूर हट गई। हया में हमाद संभल के इसे देखने लगा मगर हया तेजी से वहां से भाग गई। शट। हया हया हमाद इसके पीछे भागा मगर वो दूर निकल गई थी। रोड पे आके इसने लंबी लंबी सांसें ली। तेजी से चलने की वजह से इसकी सांसें फूल रही थी। हया हमाद करीब आया, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता। सब अचानक इसकी बात अल्फादेवर रह गई। हया तेजी से आगे बढ़ गई। हमाद को लगा वो फिर से दूर हो रही है इससे। इसे अपना दिल डूबता महसूस हुआ। वो वहीं रोड पे थका थका सा बैठ गया। हया के आते ही नीलाब ने इसे सर से पांव तक देखा। कैसा लगा डॉक्टर हमाद तुम्हें? हया ने चौंक के इसे देखा। वो ज़ेरेलब मुस्करा रही थी। ये चेहरे की बदलती रंगत, ये आंखों की शोखियां बहुत कुछ समझा रही हमें तो। हया सांस बहाल करते बोली, ऐसा कुछ नहीं, मैंने कब कहा ऐसा कुछ नहीं, वैसा बहुत कुछ है जानमन। नीलाब शोख हुई। हया इससे नजर चरा के वाश रूम चली गई। आईने में अपना अक्स देखने लगी। मुस्कुराहट इसके होंठों पे ठहर गई। इसने जज्ब के आलम में आंखें बंद कर दी। हमाद, मोहब्बत होने लगी है मुझे तुमसे, बेहद बेपनाह। हया मेडिसिन चेक कर रही थी जब हमाद उसके पास खनकारा। हया ने चौंक के इसे देखा, फिर मुंह मोड़ गई। एम सॉरी हया। हया मुड़ के जाने लगी मगर वो सामने आ गया। वो साइड से गुजरना चाहती थी, वो फिर से सामने आ गया। आखिर जिच हो के इसे देखा, वो मुस्करा रहा था। हया ने नजरें चरा ले। हया प्लीज फिर से नाराज मत होना, वो सब अचानक हुआ, मैंने जान बोझ के नहीं किया। हया खामोशी से अपनी उंगलियां मुड़वरने लगी। हया जिच हो के हमाद ने इसका हाथ पकड़ लिया। प्लीज कुछ तो बोलो, नाराज हो? हया नफी में सर हिला के अपना हाथ छड़ा के आगे बढ़ गई तो हमाद ने पीछे से इसके हाथ थाम लिए। मैं शर्मिंदा हूं हमाद।
इस लम्हे में कमजोर हो कि मुझे नहीं बाकना चाहिए था। गलती तुम्हारी नहीं मेरी भी है। हमाद उसके सामने खड़ा हो गया, और अगर मैं ये कहूं मुझे तुम्हारा बाकना अच्छा लगा तो। हया सुर्ख पड़ गई, इसकी धड़कन तेज हो गई। मुझे अच्छा लगा हया, वो सरगोशी में बोला। हया के लिए सर उठाना मुश्किल हो गया। ये चुपके चुपके क्या स्कीम चल रही है? डॉक्टर नीलाब की आवाज पे हया ने घोर के इसे देखा, मगर पास खड़े जेर लब मुस्कुराते डॉक्टर अली पे नजर पड़ी तो चुप कर गई। कैसी स्कीम? हया ने आबरू उचक्का के इसे देखा। क्यों अली, किया हमें नहीं मालूम कुछ? नीलाब की शरारत भरी मुस्कुराहट। अली हंस पड़ा, तंग नहीं करो हमारी क्यूट सी डॉक्टर को यार। लो जी मैंने क्या किया है अब? नीलाब ने मसनूई नाराजगी से कहा। अली इसकी एक्टिंग नोट करने लगा। जब हया की नज़र उन्हीं के पास आते हमाद पे पड़ी। अच्छा मैं जा रही। नीलाब ने इसका बाजू पकड़ लिया। किधर महारानी? हया बाजू छुड़ाते करीब आते हमाद को देखने लगी। नीलाब शरारत से मुस्कुराई। आइए डॉक्टर हमाद, आप ही को याद किया जा रहा था। वो कौन याद कर रहा था? यही अपनी हया। नीलाब शरारत से बोली तो हया हैरत से इसे देखने लगी। मैं कब? हमाद मुस्कुराया। डॉक्टर हया हमें याद नहीं करती खब्बी। नीलाब मसनूई हैरत से बोली। नहीं तो हमेशा याद करती है नीलाब। हया इसे घूरती हाथ छड़ा के तेजी से आगे बढ़ गई। तीनों की हंसी ने इसका पीछा किया दूर तक। नहीं करो तंग नीलाब इसे यार। अली के कहने पे नीलाब हंस पड़ी। ओके बास। हमाद ने नजर भर के हया की पुश्त को देखा जो कॉरिडोर से होते हुए आगे जाके मुड़ गई। ये हमाद की कजिन मुझे एक आंख नहीं भाती। नीलाब बुरा सा मुंह बना के हया के पास बैठ गई। हया इसे देखने लगी। क्या हुआ है? हमाद की कजिन आई है, बहुत बोल्ड है, बस यही रह गया है कि हमाद की गोद में जाके बैठ जाए। नीलाब के कहने पे हया इसे देखने लग गई। किधर आई हुई है? हया ने पूछा तो नीलाब ने इसे देखा। उदासी सी छाई थी उसके चेहरे पे। नीलाब मुस्कुराई। इस्लामाबाद से आई है हमाद के घर, अभी हॉस्पिटल आई हुई है तो क्यों परेशान होती है? हमाद इसे कौन सा मुंह लगाता है? हया ने मुंह बनाया। मैं क्यों परेशान होने लगी कह के दौर से आते डॉक्टर अली को देखने लगी, मगर दिल पे अजीब सा बोझ आ गिरा था। कौन हो सकती है, क्यों आई है हमाद के घर? हॉस्पिटल कॉरिडोर से गुजर के वो बाहर की तरफ जा रही थी। जब बाहर लान से इसे गाड़ी से निकलता हमाद नजर आया, वो वहीं रुक गई। दूसरा दौड़ खोल के एक लड़की भी उतरी। हमाद की कजिन थी वो। इसका नाम नताशा था। हया बेचैनी से उन्हें देखने लगी। नताशा के साथ हमाद का लिया दिया अंदाज इसे तमानियत बख्श रहा था। नताशा ने बढ़कर हमाद का हाथ पकड़ना चाहा। हमाद ने झटके से हाथ छुड़ाया। घोर के इसे देखा। तमीज से चला करो मेरे साथ, ये कह के वो आगे बढ़ गया। हया के पास से गुजर के वो हॉस्पिटल के अंदर गया और एक बार भी हया की तरफ नहीं देखा। हया को अपना दिल डूबता महसूस हुआ इसका ये अंदाज। वो बुझे दिल के साथ आगे बढ़ गई और हॉस्टल की तरफ जाने लगी। बेड पे लेटी वो सोने की नाकाम कोशिश कर रही थी। रात के दस बज रहे थे जब इसकी मोबाइल पे मैसेज आया। इसने खोल के देखा, बाहर आ सकती हो।
हमाद आयर। हया ने हैरत से मोबाइल स्क्रीन को देखा। वो तेजी से उठ के खिड़की के पास आई तो हॉस्टल लान में हमाद इसे बैठा नजर आया। वो धड़कते दिल के साथ अपनी जैकेट पहन के बाहर निकली और तकरीबन भागती हुई वो कॉरिडोर से होते हुए सीढ़ियां उतरने लगी, मगर जल्दी में वो हमाद से टकराते बच्ची आराम से, मैं यही हूं। हया शर्मिंदा हो गई जबकि हमाद ज़ेरे लब मुस्करा रहा था। तुम तो लान में बैठे हुए थे ना, हया जल्दी में बोल गई, मगर एहसास होने पे चुप हो गई जबकि हमाद की हंसी बेसाख्ता थी। हया झींप गई। चुल्लू अब सो जाओ क्यों? हया के अचानक पूछने पे हमाद खिल के मुस्कुराया जबकि हया झींप गई। क्योंकि तुम्हें मिस कर रहा था मैं और रहा ना गया तो मिलने अलिफ गया। हया मुस्करा पड़ी। हमाद इसे देखने लगा। हया वो हमाद को देखने लगी तो हमाद ने इसे कुछ देर देखने के बाद अपनी आंखें बंद कर लें फिर खोल के इसे देखने लगा। अपनी आंखों में कैद करके रखना चाहता हूं तुम्हारे इस खूबसूरत चेहरे को। इसके हाथ को हल्का सा दबाया और फिर छोड़ दिया। कल मिलते हैं। हया इसे जाता देखती रही। हमाद के जाने के बाद वो भी मुस्कराती सीढ़ियां चढ़ने लगी। तुम हया हो? हया ने मोबाइल से सर उठा के सामने देखा तो नताशा उसके सामने खड़ी थी। जी और अब? हया के पूछने पे नताशा तंजिया मुस्कुराई। तुम मुझे नहीं जानती। नहीं, हया इसे देखते बोली। वेल में जो हूं ना डॉक्टर हमाद की फियंसी हूं and very soon we are getting married. ये कह के नताशा इसके चेहरे के तासुरात देखने लगी। हया ने संभल के इसे मुबारकबाद दी। कंग्रेचुलेशंस। नताशा मुस्कुराई, थैंक यू, और उठ के इसके कमरे से निकल गई। हया ने मोबाइल साइड पे रख दिया। अजीब हालत हो रही थी दिल की। हमाद की मंगनी हुई है, झूठ बोल के वो किया चाह रहा अब मुझसे। हमाद की मंगनी हो चुकी है। शाम को दोनों बैठी मूंगफली खा रही थी जब हया ने नीलाब से ये बात कही। नीलाब ने इसे देखा, जरूर ये बकवास भी नताशा ने की होगी। हया इसे देखने लगी और तुम बेवकूफ़ों की तरह मुंह उठा के मान गई तो और किया करती। नीलाब हया अपना मोबाइल देखने लगी। नीलाब इसे देखे गई। हया वो हमाद के पीछे पड़ी है और हमाद तो इसे मुंह भी नहीं लगाता, बस वही दम हिला के चलती रहती इसके अर्द गिर्द। हया ने सर झुका लिया। हया हमाद के चेहरे पे वाजे लिखा हुआ है कि मैं हया से मोहब्बत करता हूँ। हया इसे देखने लगी। नीलाब डर लगता है इसे खो नादू। नीलाब मुस्करा पड़ी। हमाद सिर्फ हया का है और हमेशा रहेगा। हया मुस्कुराई मगर दिल में बेचैनी सी थी। नीलाब की जबानी नताशा की कार्रवाई का सुन के हमाद गुस्से से पागल हो गया था। इसने नताशा का मुंह ही दबोच लिया था। हिम्मत कैसे हुई हया से ये सब कहने की। नताशा इसके तेवर देख के घबरा गई। वो अपना आप छुड़ाने लगी। मैं मैं तो मजाक कर रही थी हया से। कौन सा मजाक है इसका तुमसे? मेरी हया से दूर रहो बोल के इसे धक्का दे के दूर कर दिया और लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। नताशा अपना मुंह सहलाती गम और गुस्सुई से पागल हो रही थी।
हया कैंटन में बैठी चाय पी रही थी जब हमाद इसके बिल्कुल सामने बैठ गया। शादी करोगी मुझसे? हया हैरत से इसे देखने लगी। बोलो करोगी? वो नासमझी में इस बात में सर हिलाने लगी। तो चिल्लू निकाह करते हैं अभी ही। हया का मुंह ही खुला रह गया। नहीं। हमाद इसे देखने लगा। आई मैन ये सब अचानक? अचानक बिल्कुल भी नहीं है। सोच समझ के कह रहा हूं, तुमसे शादी करनी है, निकाह करना है अभी के अभी और फिर अपनी फैमिली से मिलवाना है। हया की आंखों में अभी भी हैरत थी। ऐसे नहीं देखो वरना निकाह करने में देर नहीं लगाऊंगा। हया नाराजगी से मुंह फेर गई। तुम्हारी फैमिली है, वो सब क्या सोचेगी? कुछ नहीं सोचते वो। बहू लेके जा रहा हूं उनके लिए। इसके मोबाइल पे रंग हुई। इसने रिसीवर की हेलो और दूसरी तरफ से पता नहीं क्या कहा गया। इसके चेहरे के तासुरात बदलने लगे। मोबाइल बंद करके वो गुस्से से बाहर निकल गया। हया भी इसके पीछे बाहर निकली, मगर वो तब तक गाड़ी में बैठ चुका था। वो भागती हुई अली के कमरे की तरफ गई। अंदर दाखिल होते ही वो अपनी सांस बहाल करने लगी। क्या हुआ डॉक्टर हया? हया संभल के कहने लगी, हमाद को कोई कॉल आई थी, वो बहुत गुस्से में बाहर निकला है। पता करें क्या बात हुई है। अच्छा रिलैक्स रहूं, मैं पता करता हूं। अली इसे तसल्ली देता मोबाइल उठा के नंबर मिलाने लगा। कुछ देर बाद हमाद ने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ की बात सुनकर अली ने मोबाइल रख दिया और कुछ सोचने लगा। क्या हुआ है डॉक्टर अली? अली इसे देखने लगा। हमाद का फादर पॉलिटिशियन है, उन पे कुछ इल्जाम थे, वो सब सच साबित हुए हैं। हमाद इसी सिलसिले में गया है। ओ हया दुखी सी हो गई। हमाद की परेशानी इससे देखी नहीं जा रही थी। वो खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। निकाह के बंधन में बंध के दोनों से ज्यादा उनके कोलिग्स खुश थे, खास तौर पे डॉक्टर अली और डॉक्टर नीलाब। नीलाब की बुतियसी ही अंदर नहीं हो रही थी। बार बार दोनों की नजर उतार के वो उन्हें प्यार से देखती। अली हर एंगल से उनकी तस्वीरें बना रहा था। हया ने चुपके से साथ बैठे हमाद को देखा, वो मुस्करा रहा था। हया ने नजरें झुका दी तो वो इसके कान के पास झुका। अब तुम आंखें फाड़ के मुझे देख सकती हो। ऐसे चुपके कौन देखता अपने हस्बैंड को। हया ने ऊपर देखा, वो मुस्करा रहा था। फिर सबकी तरफ मुतवज्जे हुआ। चुल्लू बोरिया बिस्तर बांधो सब अपने में अपनी ज़ौजा मोहतरमा को घर लेके जा रहा हूं। सब हंस पड़े। नीलाब मुंह बनाने लगी। हाँ अब तो हम पराए हो गए हैं ना। इसके मुंह बनाने पे सबको हंसी आ गई। गेट से दाखिल होकर हमाद ने गाड़ी रोकी और हया की तरफ मुस्करा के देखा। Welcome to our home. हया ने धड़कते दिल के साथ सामने घर को देखा जो रोशनियों से जगमगा रहा था। हमाद दरवाजा खोल के बाहर निकल के दूसरी तरफ आके हया की तरफ का दरवाजा खोला और हाथ आगे बढ़ा के इसे देखने लगा।
हया ने धीरे से अपना हाथ उसके हाथ पे रखा जिसे हमाद ने थाम के होंठों से लगाया। हया इसकी इस हरकत पे झींप गई और बाहर निकल के वो हमाद के साथ घर की तरफ जाने लगी। दरवाज़ा खोल के दोनों दाखिल हुए। हया पहले नानों से मिलते हैं। हमाद की बात पे हया ने इस बात में सर हिलाया। वो हया को लेके नानों के कमरे में ले आया। पहले दस्तक दी, फिर दोनों अंदर गए। एक उधेड़ उम्र की खातून कोई किताब लिए अपने बेड पे बैठी थी। हमाद ने उनके पास जाके उनकी हाथ की पुश्त पे बोसा दिया। कैसी है नानो? अब निगहत खातून मुस्कुराई, तुम्हारी रातक रही थी मेरे बच्चे। फिर हया की तरफ देखा, यह हया है ना? जी। हया निगहत के देखने पे मुस्कुराई और सलाम किया। उधर आओ बेटा। हया उनके पास गई, उनके हाथ पे बोसा दिया तो निगहत खातून ने इसकी पेशानी चूमी। बहुत प्यारी है मेरी बहू माशाअल्लाह। हया ने चौंक के हमाद को देखा। हमाद मुस्कुराया। निगहत खातून ने पास पड़ा सुर्ख डब्बा उठा के अपनी गोद में रखा और खोलकर हया को पास बुलाया। ये मेरी तरफ से इस घर की बहू के लिए। हया उन्हें देखने लगी। मेरे लिए आपका प्यार काफी है। निगहत खातून ने इसके चेहरे को प्यार से छुआ। ये भी तो मेरा प्यार ही है। मेरे हमाद की बीवी हो, इस घर की बहू, यहां की हर चीज पे तुम्हारा हक है। हमाद की माँ जिंदा होती आज तो कितना खुश होती वो आज। वो कुछ देर चुप हुई, फिर कहने लगी, खुश रहो दोनों हमेशा। वो दोनों दुआएं लेके अपने कमरे में आ गए। मगर आते ही हया रोने लग गई। हमाद ने चौंक के इसे देखा, किया हुआ हया? इसे बाहों में भर के बेड पे बैठ गया। किया हुआ मेरी जान? हया हिचकियां लेते कहने लगी, thank you so much Hamad for everything. नानू का इतना प्यार देख के रोना आ गया मुझे। और और वो दिलचस्पी से इसे देख रहा था। और हमारे निकाह के बाद। वो चुप हुई तो हमाद कहने लगा, हमारे निकाह के बाद तुम्हें मुझ पे ज्यादा प्यार आ रहा है नहीं? वो बो खिलाई, फिर सर झुका गई। नहीं, मेरा मतलब था। हमाद को इस पे प्यार आया। इसने हया को बाहों में भर लिया। सुबह इसकी आंख खिली तो नजर पास होते हमाद पे पड़ी। वो इसे देखने लगी। इसके बिखरे बाल, इसके खूबसूरत चेहरे का हर नक्श हया अपनी आंखों में जज्ब कर रही थी। इसके बाल इसकी पेशानी पे बिखरे हुए थे। हया का दिल कर रहा था उन्हें अपने हाथों से हटाए। इसने आहिस्ता हाथ बढ़ा के बाल हटाए इसके। इसकी आंखों में आंसू आ गए। वो हमाद से बहुत मोहब्बत करती थी। वो इसकी खिजा जैसी जिंदगी में बहार बन के आया था। हमाद की कुर्बत, इसकी वारफ्तगी का सोच के हया के होंठों को मुस्कुराहट ने छुआ। अगर मुझे देख देख के प्यार कर चुकी हो तो मुझे भी मौका दो अब। हमाद की आवाज पे वो बौखला गई। तुम तुम तो सो रहे थे। हमाद हंस पड़ा। क्यों जागते हुए देखने पे पाबंदी है क्या? हया मन मोड़ने लगी थी जब हमाद ने इसे बाहों में भर के अपने करीब किया, इसके कंधे पे अपनी मोहब्बत की महसब करके वो सरगोशी में बोला, तुम बहुत खूबसूरत हो हया।
तुम्हें देख के हमेशा यही लगता है मुझे कि तुम्हें खुदा ने बहुत फुर्सत से इसलिए बनाया है ताकि तुम हमाद की जान बनो। हया मुस्करा पड़ी। वो इसकी लटों से खेलने लगा। आज हम इस्लामाबाद जा रहे हैं। हया मुंह मोड़ के इसे देखने लगी। क्यों? क्योंकि वहां फंक्शन है हमारी शादी का और वहां हमारे तमाम दोस्त और रिलेटिव्स भी होगी। छह साल पहले जिन न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस ने तुम्हें मुझसे दूर कर दिया था, आज उन्हीं न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस में सबको ये दिखाना चाहता कि तुम मेरी जिंदगी हो अब और हम मुकम्मल हो चुके हैं। अब हया इसे देखे गई। इसकी आंखें आंसुओं से भर गई। क्या हुआ मेरी जान? हमाद इसे प्यार करते पूछने लगा। हया इसकी आंखों में देखती बोली, बहुत मोहब्बत करती हूँ तुमसे। हमाद इररी तो मैं भी करता हूँ ना। इसकी पेशानी पे अपने होंठ रखे फिर उसकी आंखों में देख के बोला, हया I love you so much, तुम्हारे आने से मैं मुकम्मल हो गया। यूं अब हया ने तमानियत से इसके सीने पे अपना सर रख दिया। हमाद ने इसे बाहों में भर लिया। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, channel को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।